Hello Everyone, आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है dancelikeaman by Mahesh Dattani. Mahesh Dattani का ये बहुत ही फेमस प्ले है। maheshdattani बेंगलुरु में पैदा हुए और उनके पेरेंट्स गुजराती थे। उन्होंने बहुत सारी फेमस प्लेज लिखी जैसे Tara, Final Solutions, Bravely Fought the Queen, On a Muggy Night in Mumbai. Dance like a Man 1989 में पब्लिश किया गया और उसे परफॉर्म भी किया गया। maheshdattani ऐसे पहले इंडियन English प्ले राइट है जिन्होंने साहित्य अकादमी अवार्ड जीता। इसका मतलब है कि बहुत सारे अदर लैंग्वेज के प्ले राइटर्स ने अकादमी अवार्ड जीता, लेकिन English में प्ले राइटिंग करने वाले maheshdattani ऐसे पहले हैं जिन्होंने साहित्य अकादमी अवार्ड जीता। So without further delay let's get started. Dance like a Man 3 generation की स्टोरी से डील करती है। पहली जनरेशन तो अमृतलाल पारेख है, दूसरी jairaj पारेख और ratna, तीसरी lata, विश्वास और शंकर। ये मेन कैरेक्टर है इस प्ले के। स्टोरी की सेटिंग बेंगलुरु ही है और स्टोरी दो टाइम फेज में चलती है, एक पास्ट में और एक प्रेजेंट में। पास्ट में मतलब प्री इंडिपेंडेंस और प्रेजेंट में मतलब पोस्ट इंडिपेंडेंस। पास्ट में अमृतलाल पारेख, jairaj पारेख और ratna ये मेन कैरेक्टर है और प्रेजेंट में jairaj पारेख, ratna, lata और विश्वास इनकी स्टोरी है। अमृतलाल पारेख सोशल रिफॉर्मर है, फ्रीडम फाइटर है, उनको समाज में बहुत ज़्यादा मान है, सम्मान है। उनका बेटा jairaj पारेख है जिसे डांस करना, भरतनाट्यम डांस करना बहुत ज़्यादा पसंद है और उसकी वाइफ ratna वो भी भरतनाट्यम डांसर ही है। लेकिन अमृतलाल पारेख को अपने बेटे और अपनी बहू ने डांस करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। खासकर कि jairaj ने भरतनाट्यम डांस करना ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है, क्योंकि अमृतलाल पारेख को लगता है कि डांस करना या नाचना ये सब विमेनली है, मैनली नहीं है। पहले जब jairaj ने डांस करना सीखा तो अमृतलाल को लगा था कि jairaj इसको सिर्फ एक हॉबी की तरह देखेगा और बाद में छोड़ देगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। jairaj का ये पैशन बन गया और उसे वो छोड़ नहीं पाया। अमृतलाल को डांस से बहुत नफरत थी, लेकिन फिर भी jairaj पारेख और ratna का जो डांस टीचर था उनका जो एक्सपेंस था वो अमृतलाल ही करता था। लेकिन जो भरतनाट्यम के गुरुजी है वो उनसे बहुत हेट करता था। उनके जो लंबे बाल थे और jairaj ने भी अपने बाल लंबे कर दिए थे, वो उनको भी हेट करता था। ratna बहुत ही ज़्यादा एम्बिशियस है, उसे अपने डांस में बहुत बड़ा करियर करना है, इसके लिए वो कुछ भी कर सकती है। शायद इसीलिए ही उसने jairaj से शादी की, क्योंकि jairaj भी डांसर है, तो ratna को शादी के बाद वो डांस करने के लिए मना नहीं करेगा। ratna चेन्नी अम्मा जो कि एक 75 इयर्स ओल्ड लेडी है, वो मैसूर डांस फॉर्म सिखाती है, लेकिन चेन्नी अम्मा देवदासी है, काइंड ऑफ प्रोस्टिट्यूट ही है और वो एक ब्रोतल में रहती है। ratna सीक्रेटली उसके पास सीखने जाती है, लेकिन अमृतलाल को ये पसंद नहीं है कि उसकी बहू ब्रोथल में जाए डांस सीखने के लिए। अमृतलाल ratna को चेन्नी अम्मा के पास जाने के लिए मना करता है। ऐसे में ही एक दिन अमृतलाल और jairaj के बीच में झगड़ा होता है। अमृतलाल jairaj से कहता है कि वो डांस करना छोड़ दे, लेकिन jairaj नहीं मानता और गुस्से में वो ratna को लेकर घर छोड़ देता है। और ये दोनों ratna के जो अंकल है उनके यहाँ पे रहने के लिए जाते हैं, लेकिन ratna के जो अंकल है ratna का फायदा उठाना चाहते हैं और इसकी वजह से ratna और jairaj 48 आवर्स के अंदर ही अमृतलाल पारेख के घर वापस लौट आते हैं। अब अमृतलाल पारेख उनके ऊपर बहुत ही हार्श कंडीशन अप्लाई करते हैं, जैसे कि jairaj डांस नहीं करेगा, अपने बाल बड़े नहीं करेगा। और अमृतलाल jairaj से कहता है कि डांस से रोजी रोटी कमाई नहीं जा सकती। ये होने के बाद अमृतलाल ratna से सीक्रेटली डील करता है कि अमृतलाल ratna को डांस करना अलाउ करेगा, उसे अपना पैशन पूरा करने देगा, लेकिन उसके लिए ratna ने jairaj से उसका डांस छुड़वाना पड़ेगा, उसको डिमोटिवेट करना पड़ेगा और jairaj को डांसर बनने नहीं देना होगा। ratna ये एक्सेप्ट कर लेती है और, और वहीं से jairaj का डाउनफॉल शुरू होने लगता है। ratna jairaj को हमेशा डिमोटिवेट करने लगती है, उसे एज ए जूनियर आर्टिस्ट ही इस्तेमाल करती है, उसे मेन स्टेज पे कभी जाने नहीं देती और सभी ग्लोरी, सभी प्रेज वो खुद ही अपने पास रख लेती है। jairaj ऐसे में ही शराबी बन जाता है, वो बहुत ज़्यादा शराब पीने लगता है और अपना डाउनफॉल का जिम्मेदार वो ratna और अमृतलाल दोनों को बताता है। ऐसे में ही jairaj और ratna को शंकर नाम का लड़का पैदा होता है। ratna अपने डांस के प्रोफेशन में इतनी बिजी है कि वो शंकर की तरफ ध्यान नहीं दे पाती और उसके लिए आया रखती है, नैनी रखती है। jairaj सोचता है कि वो शंकर को भी डांसर बनाएगा और उसे तांडव नृत्य, जो भगवान शंकर का नृत्य है, वो सिखाएगा और शंकर अमृतलाल के सिर पे वो तांडव करेगा। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो पाता क्योंकि नैनी एक बार शंकर को ओपियम का ओवरडोज दे देती है। अब होता क्या है, पहले जो नैनी है, आया है, वो बच्चों को संभालने के लिए रखी जाती थी, वो बच्चों को ओपियम का डोज देती थी ताकि वो सो जाए और नैनी को ज़्यादा काम करना ना पड़े। लेकिन वो ओवरडोज से शंकर की डेथ हो जाती है और उस डेथ का भी जिम्मेदार jairaj ratna को ही ठहराता है, क्योंकि ratna ने शंकर की केयर नहीं की, इसलिए शंकर की डेथ हो गई। अब ऐसे में ही बहुत साल निकल जाते हैं, अमृतलाल की भी डेथ हो जाती है और ratna भी ज़्यादा सक्सेसफुल डांसर नहीं बन पाती। लेकिन उसके बाद jairaj और ratna को lata नाम की डॉटर होती है और ratna अपना सारा का सारा एम्बिशन lata के ऊपर डाल देती है कि ratna जो नहीं बन पाई वो lata बन जाएगी। वो lata के डांस शो के अच्छे अच्छे रिव्यू लाने के लिए बहुत मेहनत करती है, बहुत रिव्यूअर को फ़ोन करती है, उनकी चापलूसी करती है। एक बार lata का जो मृदंगम आर्टिस्ट है वो फिसल कर गिर जाता है और उनके पास lata के नेक्स्ट शो के लिए मृदंगम आर्टिस्ट नहीं रहता, तो lata चंद्रकला जो कि राइवल डांसर है lata की और ratna की, उसे भी पूछने चली जाती है। बेसिकली ये एनिमी है, चंद्रकला एनिमी है, फिर भी ratna अपनी डॉटर के लिए चंद्रकला के पास जाती है और चंद्रकला से उसका मृदंगम आर्टिस्ट उधार मांगती है। lata और विश्वास दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं, वो दोनों एंगेज है। विश्वास का डांस का कोई बैकग्राउंड नहीं है, लेकिन jairaj और ratna विश्वास के पहले ही अग्री करा लेते हैं कि वो शादी के बाद भी lata को डांस करने की परमिशन देगा। विश्वास एग्री हो जाता है, लेकिन फिर भी ऐसे ही दिन निकल जाते हैं। lata और विश्वास की शादी हो जाती है, ratna की डेथ हो जाती है, लेकिन lata फैमिली की तरफ ज़्यादा ध्यान देती है, विश्वास की तरफ ज़्यादा ध्यान देती है और डांसिंग करियर छोड़ देती है। jairaj पारेख को एंड में खुशी मिलती है कि उसकी डॉटर ने ratna की तरह डांस का पैशन नहीं चुना, बल्कि अपनी फैमिली को चुना, और यहीं पे ये प्ले ख़त्म हो जाता है। तो आज के लिए इतना ही। I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, stay connected.